यह नारिश शक्ती विध्यक है लेकिन अपने नाम दे दिया इसका नारिश शक्ती वंदन विध्यक मुझे लगता है यह सविधानिक अधिकार है यह कोई दैविक वरदान नहीं है ये कोई प्रधान मंत्री साहब का या आपका दिया हुआ महिलाओं को दिया का पात्र नहीं है ये हमारा एक सविधानी का दिकार है आपने इसका नाम दैविक और दिया और पूजा से जोड के मुझे लगता है जो आंदोलन का इतिहास था उसको भी खत्प करने की कोशिश की है स्रीमती रंजीत रंजीत रंजन धन्यवाद सर तैंक्यू सर एक महिला होने के नाते मैं आशा करूँगी कि आप पांच मिनट आप अपनी तरफ से मुझे देंगे और मैं सत्ता पक्ष को भी कहूँगी कि आज महिलाओं का दिन है मैं हो मिनिस्टर सहाब से रेक्वेस्ट करती हूँ कि पांच मिनट आप अपनी तरफ से मुझे दीजेगा अपनी पार्टी से दीजेगा सबसे पहले मैं महिला रिजर्वेशन बिल का सौगत करती हूँ मैं भी महिला हूँ और चाहते हैं हम लोग कि महिलाओं की जो भागेदारी है वो सदन में बढ़े, राजनितिक परिवेश में बढ़े, लोगों के प्रतिनिधित्व करने में बढ़े मैं एक आपत्ती दर्श कराना चाहती हूँ, जिसका नाम आपने दिया है महिला आर्चन का नारिश शक्ति विध्यक, ये नारिश शक्ति विध्यक है, लेकिन अपने नाम दे दिया इसका नारिश शक्ति वंदन विध्यक, मुझे लगता है ये सविधानिक अधिकार है ये कोई दैविक वरदान नहीं है ये कोई प्रधान मंत्री साहब का या आपका दिया हुआ महिलाओं को दिया का पात्र नहीं है ये हमारा एक सविधानिक अधिकार है आपने इसका नाम दैविक और दिया और पूजा से जोड़ क मुझे लगता है जो आंदोलन का इतिहास था उसको भी खत्प करने की कोशिश की है यह एक मैं महिला होने के नाते बोल रहे हूं वंदना आपके सरकार में महिलाओं की कितनी होती है यह हम सब को मालूम है वंदना हम महिलाओं की सत्ता पक्ष हो या विपक्ष में हो जितनी भी पुरुष मानसिक्ता है महिलाओं की वंदना इतिहास गवा है कि जब जब आपको शक्ति के जरुत होती है जब जब आपको सत्ता पाने के जरुत होती है जब जब आप विजय की आशा रखते है तब आप एक महिला को देवी बनाकर उसकी पूजा करने लगते है वंदना करने लगते हैं लेकिन अंदर में एक पुरुष की जीत और उसकी बंधना होती है आपकी बंधना हमने जंतरमंतर में बैठी उन महिलाओं के रूप में देखी आपकी बंधना आपका महिलाओं का सम्मान जब मनी मूर्पे हमारी महिला निवस्त्र हो रही थी, हमने तब देखी आपकी बंदना और आपकी पूजा और सम्मान, जब एक रेपिस को बचाने के लिए, जब आप सत्तापक्स वालों को ये मालूम चलता है, कि वोड की राजनिती में जरूरत है, तो मैं रिक्वेस्ट कर ना महिला कभी थी, ना होगी, ये हमारी करुणा है, हमारी मम्ता है, कि हम आपको, अपने आपको, आपके सामने दिया का पात्र बनने देते हैं, क्योंकि हमारे में इतनी करुणा है, हम आज इस नए सदन में बैटे हुए है, मैं प्रसंशा करती हूँ, बहुत अच्छा है, लविश है, लेकिन एक बात जरूर कहूंगी, जो पूराना सदन है, वो घड़े का पानी है, और ये जो नया है, रेफ्रिजरेटर का पानी है, और घड़े के पानी की जो महक होती है ना, वो जिन्दगी सालों सालों तक हम भूल नहीं पाते हैं, बस इतना फरक है, ये आपको भी सोचना पड़ेगा कि आखिर ये फरक इस पुराने बिल्डिंग और नए बिल्डिंग में क्यों है, मैं जरूर बोलूंगी, कि आप महिलाओं के अधिकार की बात कर रहे हैं, म नहीं बड़ी प्रेड़ना है सभापती जी, कि जब इस नई बिल्डिंग का उद्धाटन हुआ, तो हमारी महिला राश्पती आधनिय मूर्मो जी को उद्धाटन तक में नहीं बुलाएगे, ये हैं आपकी नारी वंदना, तेरा साल से हमारा आरचन, हमारा अधिकार, हमार सम्मान से हम वन्चीत है, लेकिन मुझे आपके इस बिल में शड्यान नजर आता है, तेरा साल से राजसभा में हम लोगों ने पारित किया था, और आज आप इसको लेकर आए है, आज आप इसको लेकर आए है, अरे प्लीज, सुनिए ना, आज आप, आज आप इसको लेकर आए है, साड़े नौ साल के बाद, 2014 में आप सत्ता में आए, आपके मैनिफिस्टों में था महिला आच्छन देना है, साड़े नौ साल क्यों लग गए, मेरा पहला सवाल आप से यही है, दूसरे सवाल महिला आच्छन के लिए, आपको इस पेशन सत्र बुलाने की जुरुत क्यों पड़ गई, प्रचार करना था, जो लाइम लाइक लेने की आदत, आपको हमेशा से रही है, इसमें भी महिला को भी आपने यूज किया है, तीसरा सवाल, आपने कहा, जाती जंगड़ना और परिसिमन का पेश, जो आपने लगाया है, क्यों लगाया? मैं आप से पूछती हूँ, आपने इसका जवाब दे रहे थे कल, कि अगर हम यह नहीं कहते, तो आप पी आई लेकर सुप्रीम कोट जाते, अरे आप तो वो लोग है, जुन्होंने नोट बंदी लगाने से पहले, किसी से चर्चा भी नहीं की, और 155 लोग लाइनों में मार दिये, तो अभी ऐसी काउंसी बादा है, आप वो लोग है, जो किसान का काना कानून लाने से पहले किसी से नहीं पूछा, सारे 700 किसान शहीद हो गए, लेकिन वो आपकी बादा नहीं बनी, एक साल तक लगातार वो सड़कों में बैठे रहे, मैं आप से सवाल करती हूँ कि फिर महिलाओं के, रिजर्वेशन के, अधिकार में, ये परिसिमन की, ये जंगन्ना की, सीट के रोटेशन की, जो आपने बादा लगाई है, क्या ये चुनावी अजंडा है, 2024 का, जिस पे आपको सिर्फ और सिर्फ जुन जुना दिखाना है, मैं आप से, आपकी नियत और अपने कॉंग्रेस की नियत के बारे में सफाई देना चाहते हूँ, उधारन देना चाहते हूँ, आप महिमा मंडल कर रहे हैं, कि आप महिला रिजर्वेशन बिल लेकर आए, लेकिन मैं आपको उधारन देती हूँ, कि 2009 मार्च 2010 में, जब UPA2 राज सभा में, जब ये बिल पारित हुआ था, यानि सत्ता में आने के एक साल के बाद, यानि कि हमारी मंशा, आने वाले लोग सभा में, इसका प्रचार करना नहीं था, 10, 11, 12, 13, 14 में चुनाओ था, हम सिर्फ और सिर्फ महिला को सशक्ति करनन करना चाहते हूँ, राजीव गांधी जी ने कहा था, मैं उनके एक इंटर्व्यू, कि एक संचीब, शब्दों को याद करना चाहती हूँ, कि महिलाओं के मामले में, जो हिंदुस्तानी पुरुष है, वो डबल स्टेंडर का है, एक तरफ तो वो उचे सिहासन में महिला को बैठाता है, लेकिन दूसरे तरफ, जब उसको सम्मान और सम्मानता का अधिकार देने की बारी आती है, तब वो अपना पल्ला खीच लेता ह है, जैसा कि आपने हमारी राजपती जी के साथ किया, वो भी ट्राइबल, मैं आप से सिर्फ इतना कहना चाते हूँ, कि देखिए, हम चाहते हैं, कि जाती जंगंड़ना, परिसिमन, रोटेशन को दरकिनार करके, आप महिला को आरचन क्यों नहीं देना चाते हैं, इसका मतलब है, आप पुरुष के हिस्से में से, महिलाओं को हिस्सा नहीं देना चाते हैं, आप परिसिमन करेंगे, सीटे बढ़ाएंगे, उसके बाद आप महिलाओं को एक अलग से हिस्सा देंगे, आखिर क्यों नहीं, आज के हिस्से में आप महिलाओं को हिस्सा देना चाहते हैं। का अधिकार दे हमें वंदना और पूजा नहीं करें। इसके साथ मैं आप से जरूर कहूंगी कि हम चाहते हैं कि यह बिल पास हो SCST के साथ OBC महिलाओं को भी अधिकार मिले क्योंकि हमारी और आपकी जैसी महिलाएं संघश करके आई हैं कल भी आ जाएंगी। हमें भी संघश करना पड़ता है लेकिन इस राजनीती के फिल्ड में इस मैदान में एक अकीली महिला अगर वो समाज के लिए अच्छा भी करती हैं। लेकिन इस राजनीती के दलडल में उसका अकेले कूदना संघश करना आज भी बहुत जटिल है। कि अगर महिला मजबूत है आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर चलना चाहती है। अपनी राय रखना चाहती है वो जो पूरुष मान सिकता है उसको गवारा नहीं है। हम चाहते हैं मैं अपनी पक्स की महिला से भी कहूंगी कि जब मनिपूर की घट्टी जाएं।